हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी। मैं अरविंद आप सभी साथियों का एक बार फिर स्वागत करता हूं आपकी अपनी क्लास arvind sir science में। दोस्तों आज की इस क्लास में हम केमिस्ट्री में एक important reaction as like oxidation, ठीक है, उस अभिक्रिया के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देख लिया होगा कि हम लोग कौन से रिएक्शन के बारे में आज स्टडी करने वाले हैं, ठीक है। तो क्लास को पूरा एंड तक देखना, निश्चित तौर पर आज के बाद आपका इस रिएक्शन में जो आपका डाउट रहता है वो पूरी तरीके से ख़त्म होने वाला है, ठीक है। क्योंकि यहाँ मैं आपको पूरी तरीके से एकदम बेसिक लेवल से लेके पूरी चीज़ें मैं आपको एक एक चीज़ें समझाने का प्रयास करूँगा और क्लास को पूरा आप लोग देखिएगा, ठीक है। तो क्लास बहुत ज़बरदस्त होने वाली है, ठीक है। चलिए फिर देखते हैं। तो आज की क्लास में हम लोग देखेंगे oppenauer oxidation के बारे में, ठीक है, oppenauer oxidation के बारे में, क्लियर। तो यहाँ पर अगर हम देखें इसके बारे में, आप लोग को विजिबल है ना क्लियर पूरी तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें इसके बारे में तो ये क्या होता है, इसमें आपको ध्यान देना है कि ये जो ऑक्सीडेशन होता है किसका होता है, तो आपको यहाँ पर समझना है ऑक्सीडेशन ऑफ, अगर मैं इसके थोड़ा सा इसको डिफाइन करूँ तो क्या हो जाएगा, ऑक्सीडेशन ऑफ <clears throat> secondary alcohol, ठीक है, secondary alcohol to ketones by aluminium tertiary butoxide, ठीक है, butoxide in the presence of, ठीक है, प्रोपेनोन, ठीक है, in the presence of propanone, या फिर आप इसको क्या बोल सकते हैं, एसीटोन, ठीक है, एसीटोन। तो फ्रेंड्स आपको एक चीज़ यहाँ पर ध्यान देना है, समझना है बात को कि oppenauer oxidation होता क्या है, ठीक है, इसका मेन पर्पज क्या है, मेन पर्पज हमें समझना है कि और इसमें होना क्या है। तो देखो फ्रेंड्स, यहीं से आपको सारा डाउट आपका क्लियर होने वाला है, इसको आप अच्छे से समझिए। ऑक्सीडेशन ऑफ सेकेंडरी अल्कोहल, जो हमारा द्वितीयक अल्कोहल होता है, ठीक है, जो हमारा सेकेंडरी अल्कोहल होता है, ठीक है, कैसा अल्कोहल, सेकेंडरी अल्कोहल जो हमारा होता है उसका क्या होता है, उसका क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है। और उसका जब ऑक्सीडेशन होता है तो किसमें <clears throat> किस में कन्वर्ट होता है, कीटोन में कन्वर्ट होता है, ठीक है। किस में कन्वर्ट होता है, कीटोन में कन्वर्ट होता है। और यहाँ पर जो लिखा आपका बाई एल्युमिनियम टर्सरी ब्यूटॉक्साइड, तो इसका मतलब होता है ये हमारा कैटलिस्ट का काम करता है। किसका काम करता है फ्रेंड्स, कैटलिस्ट का काम करता है। कैटलिस्ट मतलब उत्प्रेरक का काम करता है। किसका काम करता है, उत्प्रेरक का काम करता है। In the presence of propanone मतलब या फिर एसीटोन। तो हमें जो यहाँ पर एक तरीके से रिएक्टेंट लेना है, ठीक है, वो हमारा क्या होगा, एसीटोन होगा, ठीक है। चलो तो ये आपको चीज़ समझना। अब देखो ये तो मैंने आपको थोड़ा सा आपको इसके डेफिनेशन के तरीके बारे में मैंने आपको बताया, इसके बारे में मैंने आपको बता दिया कि और इसमें होता क्या है। अब इसमें हम एक एक चीज़ अच्छे से समझते हुए पूरी बात को हम अच्छे से एंड तक समझेंगे, ठीक है। चलो आप इस चीज़ को नोट कर सकते हैं, ठीक है। चलो अब इसको हम देखिए, इसको हम इरेज कर दे रहे हैं। अब एक एक बात को अच्छे से समझना फ्रेंड्स। सबसे पहले हमें समझना होगा कि हमें क्या करना है, सेकेंडरी अल्कोहल का क्या करना है, ऑक्सीडेशन करना है, ठीक है। सेकेंडरी अल्कोहल का हमें क्या करना है, ऑक्सीडेशन करना है। तो हमारा जो सेकेंडरी अल्कोहल है उसका अगर हम ऑक्सीडेशन करेंगे, ठीक है, उसका अगर हम ऑक्सीडेशन करेंगे तो एक चीज़ यहाँ पर ध्यान दो कि हमें ये पता होना चाहिए कि सेकेंडरी अल्कोहल होता क्या है। तो उससे पहले सेकेंडरी अल्कोहल को समझने से पहले आप एक चीज़ ये समझो कि आपके जो 1 डिग्री, ठीक है, आपको समझना पड़ेगा जो आपके कार्बन होते हैं, ठीक है, प्राइमरी कार्बन जिसे हम क्या बोलते हैं, 1 डिग्री, ठीक है, 1 डिग्री कार्बन। और आपका क्या होता है, सेकेंडरी कार्बन, ठीक है, क्या होता है, सेकेंडरी कार्बन जिसे हम 2 डिग्री कार्बन बोलते हैं, ठीक है। और आपका क्या होता है, टर्सरी, ठीक है, टर्सरी कार्बन जिसे हम क्या बोलते हैं, 3 डिग्री। और आपका होता है एक क्वार्टरनरी, ठीक है, क्वार्टरनरी जिसे हम क्या बोलते हैं, 4 डिग्री कार्बन। तो कहने का मतलब जिसको हम प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक और चतुष्क कार्बन बोलते हैं। अब ये क्या होते हैं, इसको अच्छे समझो आप, ठीक है, इसको आप अच्छे समझो। तो यहाँ पर क्या होगा आपका, देखो फ्रेंड्स, आपका मैंने अब आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको समझाने का प्रयास करूंगा, ठीक है। जैसे मैंने इस तरीके से यहाँ पर लिख दिया CH3 single bond CH, और यहाँ पर मैंने CH3 single bond यहाँ पर इस तरीके से आगे हम बढ़ते हुए इस ऑर्डर में हम लोग इस तरीके से बढ़ते हुए, ठीक है। चलो इस तरीके से हम लोग बढ़ गए, ठीक है। इसको मैं यहाँ से हटा दे रहा हूँ, ठीक है। चलो मैं इस तरीके से यहाँ पर ले रहा हूँ। अब यहाँ पर समझना फ्रेंड्स, आपका जो 1 डिग्री कार्बन होता है, 1 डिग्री कार्बन या फिर 2 डिग्री कार्बन या फिर 3 डिग्री कार्बन या फिर 4 डिग्री कार्बन, मतलब primary, secondary, tertiary, quaternary. Clear बात है। तो ये होते क्या है, आपको एक चीज़ समझना है कि जो कार्बन, ठीक है, जो कार्बन सिर्फ और सिर्फ एक कार्बन परमाणु से जुड़ा होता है वो हमारा क्या होता है, प्राइमरी कार्बन, मतलब 1 डिग्री कार्बन। तो अगर मैं बात करूं, कोई ऐसा एग्जांपल है जी, ये वाला अगर कार्बन मैं देखूं, ठीक है, ये वाला कार्बन अगर मैं देखूं तो इसका डायरेक्ट कनेक्शन किससे, इस कार्बन से है, ठीक है। तो आपका ये कार्बन जो है एक ही कार्बन जुड़ा हुआ है। वो बात अलग है कि इस कार्बन से बहुत सारे कार्बन जुड़े हुए हैं, एक चैन बनी हुई है, वो अलग बात है। हाँ, तो ये आपको समझना है कि यहाँ पर मैंने इस तरीके से देखिए, आप यहाँ पर कार्बन की चैन देख पा रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर कार्बन बहुत सारे मतलब एक दूसरे से आपस में चैन के रूप में जुड़े हुए हैं। तो यहाँ पर आपको जो समझना है 1 degree, 2 degree, 3 degree, 4 degree, मतलब अभी जस्ट मैंने आपको बताया ही, ठीक है, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी और क्वाटरनरी। तो यहाँ पर आपको समझना है दोस्तों कि आपका जो क्वाटरनरी होता है, टर्सरी होता है, सेकेंडरी होता है, प्राइमरी होता है, वो कौन कौन से कार्बन होते हैं, क्लियर, वो कौन कौन से कार्बन होते हैं। तो यहाँ पर आपका मैं बात करूं प्राइमरी कार्बन की, तो ऐसा कार्बन जो सिर्फ एक कार्बन परमाणु से जुड़ा हुआ होता है, ठीक है, ऐसा कार्बन परमाणु जो किसी एक कार्बन परमाणु से उसका डायरेक्ट कनेक्शन होता है, जुड़ा हुआ होता है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, 1 डिग्री कार्बन परमाणु, मतलब प्राइमरी कार्बन। तो यहां पर मैं बात करूं अगर इस कार्बन की, तो ये कार्बन जो है इसका कनेक्शन सिर्फ इससे है, डायरेक्टली इससे जुड़ा हुआ है। वो बात अलग है, वो बात अलग है कि ये इस कार्बन से और बहुत सारे कार्बन क्या हुए, जुड़े हुए हैं, लेकिन आपको जो समझना है कि मेनली इसका जो कनेक्शन है इससे है। बात इसमें एज लाइक जैसे सिंपल सी बात है, समझो आप, समझना मेरी बात को। अब आप बोलोगे सर इस कार्बन से बहुत सारे कार्बन जुड़े हैं, हाँ, लेकिन इसका डायरेक्ट कनेक्शन किससे है, इसका डायरेक्ट कनेक्शन इस कार्बन से, तो ये जो जुड़ा हुआ है इससे जुड़ा है, तो मतलब ये जुड़ा किससे, सिर्फ एक कार्बन परमाणु से, तो इसको क्या बोलेंगे, 1 डिग्री कार्बन परमाणु, इसे क्या बोलेंगे हम, 1 डिग्री। और इसकी बात करूं तो ये भी सिर्फ एक से जुड़ा है, तो ये भी क्या हो जाएगा, 1 डिग्री। इससे की बात करूं तो ये भी क्या हो जाएगा, 1 डिग्री। इसकी बात करूं तो इसकी ये किससे हो जाएगा भाई, <clears throat> ये आपका इससे भी जुड़ा है, इससे भी जुड़ा है, इससे भी जुड़ा है, उससे, मतलब ये चारों से जुड़ा है, तो क्या हो जाएगा, क्वार्टरनरी 4 डिग्री। ये कितना हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा आपका, ये आपका इससे भी जुड़ा हुआ है, इससे भी जुड़ा हुआ है, तो कितना हो जाएगा आपका 2 डिग्री। ये कितना हो जाएगा आपका, इससे भी जुड़ा हुआ है, इससे भी जुड़ा हुआ, इससे भी जुड़ा हुआ, मतलब 3 से, ये क्या हो जाएगा 3 डिग्री, और बाकी ये सब क्या हो जाएगा 1 डिग्री 1 डिग्री। इतनी बातें क्लियर। अब कुछ बच्चों के दिमाग में एक बात घर कर रही होगी कि इस कार्बन का, चाहे मैं इसकी बात करूं या फिर इसकी बात करूं, तो चलो इसके बाद में इससे तो बहुत सारे सारे कार्बन जुड़े हुए हैं। हाँ भैया जुड़े हुए हैं, लेकिन आप समझो कि यहाँ पर इसका डायरेक्ट कनेक्शन किससे है, सिर्फ इससे है। जैसे क्या होता है कि आप हो यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर क्या हो, यहाँ पर हो आप, क्लियर बात है। चलो थोड़ा सा हंस लो, चलो ये क्या है, ये आप हो, क्लियर है, ये आप हैं। और यहाँ पर क्या है, ये आपका क्या है, ये आपका फ्रेंड है, क्लियर बात है, ये आपका क्या है, फ्रेंड है। तो आपका इससे डायरेक्ट कनेक्शन तो इससे है। अब बात करो कि इसके भी बहुत सारे फ्रेंड्स होंगे ना, इसके भी बहुत सारे फ्रेंड्स होंगे, तो अगर आप जब मिलते हो तो इनके फ्रेंड्स से भी, इनसे भी मिलते हो आप, मतलब और भी दोस्तों इसके होंगे। तो या फिर आप बात करो ये आपका रिश्तेदार है, ठीक है, ये आपका रिश्तेदार है, इसके भी और सारे रिश्तेदार होंगे, तो जब कहीं मिलते होंगे तो आप इससे मिलते होंगे, इसके रिश्तेदार से मिलते हो, लेकिन इसका जो डायरेक्ट कनेक्शन है किससे, इससे, इसका जो डायरेक्ट कनेक्शन है इससे, ये बात आपको मान के चलना है, ठीक है। इस तरीके से आप यहाँ पर अंतर कर पाओगे, डिफाइन कर पाओगे, अलग अलग समझ पाओगे कि कौन सा आपका प्राइमरी कार्बन, सेकेंडरी, टर्सरी और क्वाटरनरी कार्बन है, ठीक है। हालांकि आपको थोड़ा सा टाइम जरूर लग रहा है, ठीक है, वीडियो जरूर लंबी हो सकती है, लेकिन आपको एक एक कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। 2 मिनट के 4 मिनट के आप वीडियो देख के आप पूरा कॉन्सेप्ट नहीं समझ सकते, ठीक है। यहाँ तो सिर्फ इतने बताने में मतलब 2 से 4 मिनट हो जाते हैं, तो थोड़ा सा टाइम तो आपको देना ही पड़ेगा ना, चीज़ों को अच्छे से समझना है तो इतनी बातें आपको क्लियर हो गई। अब यहाँ पर आपने इस चीज़ को सीख लिया, अब यहाँ से अब आपको क्लियर हो जाएगी बातें कि आपका क्या होता है। मैं बात करूँ सेकेंडरी अल्कोहल क्या होता है, ठीक है, सेकेंडरी अल्कोहल आपका क्या होता है, क्लियर, यहाँ से आप अच्छे से समझ पाएंगे। 1 मिनट, 2 बूंद जिंदगी के लिए इसमें डाल लें। चलो चलो, तो यहाँ पर अब बात करें सेकेंडरी अल्कोहल, तो देखिए यहाँ पर फ्रेंड्स अब अल्कोहल जो होता है उसमें जो हमारा फंक्शनल ग्रुप होता है, अल्कोहल का जो हमारा फंक्शनल ग्रुप होता है वो क्या होता है आपको पता होगा, वो क्या होता है हमारा OH लगता है, ठीक है, हाइड्रोक्सिल समूह क्या होता है हमारा, हाइड्रोक्सिल समूह क्या होता है, OH लगता है। तो अब आपको पता होगा अगर कहीं OH एक बार लगता है तो उसको मोनोहाइड्रिक अल्कोहल बोलते हैं, अगर दो बार कहीं जुड़ा होता है तो उसको डाईहाइड्रिक, तीन बार जुड़ा होता है तो ट्राईहाइड्रिक, चार बार जुड़ा होता है उसको, चार बार जुड़ा होता है तो क्या कहा जाता है उसको, टेट्रा या फिर उसको पॉली के अंतर्गत रख दिया जाता है, ठीक है। तीन बार जुड़ा होता है तो ट्राई, उसके बाद जो चीज़ है तो उसको पॉली के अंतर्गत रख दिया जाता है। क्लियर हुई बात है। तो यहाँ पर समझना है फ्रेंड्स कि आपका जो एल्कोहल होता है, ठीक है, मतलब फंक्शनल ग्रुप आपका OH जो होता है, अगर इसका कनेक्शन मतलब अगर ये डायरेक्टली आपके सेकेंडरी कार्बन से जुड़ा होगा तो इसको हम क्या बोलेंगे, सेकेंडरी अल्कोहल। क्लियर बात है। जैसे मैं इस तरीके से यहाँ पर लिख दूं, ठीक है, यहाँ पर समझना बात को, जैसे मैं इस तरीके से यहाँ पर CH3 single bond CH single bond CH3, ठीक है, इस तरीके से मैं लिख दूं, मैं बोलूं इसमें सेकेंडरी कार्बन कौन होगा, क्या ये होगा, क्या ये होगा, क्या ये होगा, तो आप बोलोगे सर ये होगा, क्योंकि इसका कनेक्शन इस कार्बन से भी है, इस कार्बन से भी है। बातें समझ में आ रही है। तो इसका मतलब ये 1 डिग्री हो जाएगा, ये भी 1 डिग्री, और ये क्या हो जाएगा आपका 2 degree carbon. तो आपका OH अगर इससे जुड़ता है, ठीक है, तो आपका अल्कोहल कैसा हो जाता है, सेकेंडरी अल्कोहल हो जाता है। मतलब ये आपका जब इससे जुड़ेगा तो यहाँ पर हो जाएगा OH इस तरीके से आपका। क्लियर। तो ये आपका क्या हो गया, सेकेंडरी अल्कोहल हो गया। क्या हो गया आपका, सेकेंडरी अल्कोहल। तो इसी सेकेंडरी अल्कोहल का हमें क्या करना है, इसका ऑक्सीडेशन करना है। इसका ऑक्सीडेशन करके हमें किसमें चेंज करना है, इसको कीटोन में चेंज करना है। बस सीधा सा फंडा यही है हमारा। क्लियर। चलो तो यहाँ पर हम देखें, ठीक है, यहाँ पर अब देखिए, 1 मिनट, चलो तो यहाँ पर आप देखिए <clears throat> यहाँ पर मैं क्या करूँ, एक कार्बन में इस तरीके से लिया और यहाँ पर मैंने क्या किया, एक मैंने क्या किया, इधर मैंने एल्किल ग्रुप लिया, ठीक है, क्या किया मैंने, एल्किल ग्रुप लिया, इससे मैंने CH और OH इस तरीके से मैंने जोड़ दिया। ये हमारा क्या है, एल्किल ग्रुप। इसको मैं क्या मानता हूँ, R, और इसको मान लेता हूँ R dash. Clear बात है। ये हमारा क्या एल्किल ग्रुप आपको पता है ना, एल्किल ग्रुप आपको क्या पता है ना, एल्किल ग्रुप क्या होता है आपको पता है ना। एल्किल ग्रुप का सीधा सा मतलब होता है जब हमारा एल्केन में से, ठीक है, एल्केन में से एक हाइड्रोजन जब हमारा कम होता है तो क्या बन जाता है, वो एल्किल ग्रुप हो जाता है। जैसे CH4 है तो CH4 में से एक हाइड्रोजन कम करोगे तो क्या हो जाएगा आपका CH3। तो इसको अभी तक क्या पढ़ रहे थे आप, मेथेन पढ़ रहे थे, अभी तक इसको क्या पढ़ोगे, मेथिल पढ़ोगे। मतलब ये किसके अंतर्गत आ गया, एल्किल के अंतर्गत आ गया। किसके अंतर्गत आ गया, एल्किल ग्रुप के अंतर्गत। तो यहाँ पर आपका CH3 C2H5 भी हो सकता है, यहाँ भी आपका एज लाइक वही कंडीशन भी हो सकता है, दोनों बराबर भी हो सकते हैं, अलग अलग भी हो सकते हैं। लेकिन हमको समझना क्या है कि ये कार्बन जो है हमारा, ठीक है, ये कार्बन जो है हमारा, यहाँ भी कार्बन होगा तो एक कार्बन से जुड़ गया, यहाँ भी हमारा कार्बन होगा तो एक कार्बन से जुड़ गया, बात तो खत्म होगी ना। बातें समझ। तो हमारा कैसा का अल्कोहल है, ये सेकेंडरी अल्कोहल है। कैसा अल्कोहल है, सेकेंडरी अल्कोहल है। क्लियर बात है। अब यहाँ पर हम क्या करें, यहाँ पर हमने क्या करते हैं, यहाँ पर हमने ले लिया एसीटोन। तो एसीटोन का फॉर्मूला क्या होता है, एसीटोन का फॉर्मूला क्या होता है, तो एसीटोन का फॉर्मूला होता है, तो यहाँ पर ये हमारा हो जाएगा कीटोन। क्लियर बात है ना, क्लियर। क्योंकि अल्कोहल में हमारा होता है OH और कीटोन में हमारा होता है CO। ये होती है हमारी फंक्शनल ग्रुप। ये बात है तो आपको पहले से पता है, कोई नई बात तो बता नहीं रहा हूँ आपको मैं। क्लियर बात है। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर जब हम क्या करेंगे, aluminium tertiary butoxide, aluminium tertiary butoxide जब हम लेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, अब आपको पता है हम कैटलिस्ट के रूप में यूज करेंगे, जो हमारा उत्प्रेरक होगा वो क्या होगा, एल्युमिनियम, ठीक है, एल्युमिनियम टर्सरी ब्यूटॉक्साइड, ठीक है, ये हमारा क्या है, कैटलिस्ट है। ये हमारा क्या है दोस्तों, ये हमारा क्या है, कैटलिस्ट है। कैटलिस्ट मतलब उत्प्रेरक। अब आपको तो पता है ना उत्प्रेरक का काम क्या होता है, ये अभिक्रिया की दर को बढ़ा भी सकता है, घटा भी सकता है। I mean simple सा आप क्या बोल सकते हो कि कैटलिस्ट आपका सिर्फ क्या करता है, रेट ऑफ रिएक्शन को चेंज करता है, ठीक है, अभिक्रिया की दर में चेंजेस लाता रहता है, परिवर्तन। अब वो डिपेंड करता है कि आपका उत्प्रेरक किस प्रकार का है। क्लियर बात है। तो ये आपका क्या है, उत्प्रेरक है। क्लियर, यहाँ तक आपको समझ में आया। तो अब ये हमारा सेकेंडरी अल्कोहल है, ये हमारा कैसा अल्कोहल है, ये हमारा सेकेंडरी अल्कोहल है। क्लियर बात है। ये हमारा कैसा है, सेकेंडरी अल्कोहल है, और ये हमारा क्या है, एसीटोन है। एसीटोन बोलो या फिर आप इसको प्रोपेनोन भी बोल सकते हो पीएससी के टर्म में, प्रोपेनोन। क्लियर बात है। अब ये क्या हो जाएगा आपका, अब इसका क्या होना है, इसका होना है ऑक्सीडेशन। तो भैया सिंपल सी बात है, ऑक्सीडेशन के लिए तो कई सारी कंडीशन है और रिडक्शन के लिए, ऑक्सीकरण और अपचयन के लिए, लेकिन आपको सिर्फ यहाँ पर जो समझना है, एक बात समझना है। अगर मैं बोलूँ, ठीक है, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, तो ये क्या हो जाता है दोस्तों, रिडक्शन। ये क्या हो जाता है, रिडक्शन, मतलब अपचयन। अगर मैं बोलूं रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है, removal of hydrogen, removal of hydrogen, hydrogen का निकलना क्या कहलाता है, ऑक्सीडेशन। क्लियर बात है। ये आपको याद रखना है कि रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन, हाइड्रोजन का निकलना ऑक्सीडेशन कहलाता है, और हाइड्रोजन का जुड़ना mean addition of hydrogen is called reduction, ठीक है, अपचयन कहलाता है। तो यहाँ पे आपको समझना है कि आपका यहाँ पर जो आपका सेकेंडरी अल्कोहल, इसमें जो आपके हाइड्रोजन है ये क्या हो जाएंगे, आपके ये हाइड्रोजन यहाँ से रिमूव होके यहाँ आके जुड़ जाएंगे। जब यहाँ आके जुड़ जाएंगे तो ये आपका स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से बन जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों। ये आपका इस तरीके से आर, ये आर डैश मैंने मान लिया, और ये आपका क्या बचा, सिर्फ ओ बचा। अब जाहिर सी बात है दो हाइड्रोजन गए तो आपका क्या होगा, एक यहाँ से, एक यहाँ से, एक यहाँ से, तो इस तरीके से मतलब यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, दो हाइड्रोजन निकले तो जाहिर सी बात है यहाँ पर क्या हो जाएगा, डबल बॉन्ड के टर्म में हो जाएगा आपका CO। तो ये 1 मिनट, ये आपका क्या हो जाएगा इस तरीके से, ठीक है। और ये आपका क्या बन जाएगा, ये आपका क्या बन जाएगा, S3C single bond, ये आपका S3C। अब ये आप यहाँ पर दो हाइड्रोजन है, H single bond OH। अब कुछ को तो बातें सिर्फ एक ऐसे लगती हैं, कुछ लोग तो ऐसे मतलब ऐसे समझ पाते हैं, ऐसे समझते हैं कि जो हमारा फंक्शनल ग्रुप होता है सीधा मैंने रिप्लेस कर दिया ऐसे, मतलब इसको कुछ लोग ऐसे बोलते हैं, इसको उठा के मैंने यहाँ कर दिया ना, ऐसा नहीं होता। आप ये रिप्लेस नहीं होता, मतलब लगता तो है कि रिप्लेस हो गया है, बट रिप्लेस आप ऐसा नहीं बोल सकते कि रिप्लेस हो गया, फिर इसका ऑक्सीडेशन को तो कोई मतलब ही नहीं निकलेगा ना, ऑक्सीडेशन को तो कोई मतलब नहीं निकलेगा। तो सिंपल से आपको यहाँ पर यह समझना है कि जो आपका हाइड्रोजन दोनों होते हैं ये रिमूव होके यहाँ के ऐड हो जाते हैं। जब यहाँ के ऐड हो जाते हैं तो आपका क्या हो जाता है, यहाँ पर आपका क्या हो जाता है, यहाँ पर आपका क्या बन गया, ये आपका बन जाता है कीटोन, ठीक है। ये आपका क्या बन जाता है, कीटोन बन जाता है।
क्लियर बात है। आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हो, अभी मैं बता रहा हूँ, ठीक है। और ये आपका क्या बन गया, ये आपका क्या बन गया, ये आपका बन गया एल्कोहल। क्या बन गया आपका, एल्कोहल, ठीक है। और इसका नाम क्या हो सकता है, एल्कोहल 1 2 3, मतलब इसको आप बोल सकते हो प्रोपेनॉल। क्या बोल सकते हो इसको, प्रोपेनॉल या प्रोपेन 2 ऑल बोल सकते हो आईपीएससी के टर्म में। तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्या समझ में आई बात है कि जो हमने सेकेंडरी अल्कोहल लिया उसका हमने क्या किया, ऑक्सीडेशन कराया, तो किस में कन्वर्ट हो गया, कीटोन में कन्वर्ट हो गया। किस में कन्वर्ट हो गया, कीटोन में कन्वर्ट हो गया। क्योंकि मैंने आपको डेफिनेशन नहीं बताई थी कि ऑक्सीडेशन ऑफ सेकेंडरी अल्कोहल, ठीक है, क्या बताया था मैंने, oxidation of secondary alcohol to ketone by aluminium tertiary butoxide in the presence of क्या बोला था मैंने, एसीटोन, ठीक है, या फिर आपका प्रोपेनोन। क्लियर हुई बात है। तो आपका क्या हो गया, ये सेकेंडरी अल्कोहल किसमें बदल गया, कीटोन बदल गया, और आपका जो कीटोन था किसमें बदल गया, अल्कोहल में बदल गया। ओवरऑल इसका ऑक्सीडेशन हुआ तभी इस फॉर्म में ये चेंज हुआ। क्लियर हुई बातें, समझ में आ रही बातें। यही है आपका क्या, oppenauer oxidation. I think आपको ये बातें समझ में आ गई होंगी यहाँ तक। क्लियर है। चलो मैं इसको एग्जाम्पल लेके और समझा दे रहा हूँ, ठीक है। हाँ, अभी जो आप इसको देख पा रहे हो, आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हो, RCOR dash। Clear बात है, बात खत्म हो। क्लियर, आपका कीटोन तो बन गया ना। चलो अब हम क्या कर सकते हैं, अब हम क्या कर सकते हैं, सिंपल सा फंडा वही। अब जिन बच्चों को समझ में ये आर वाला फंडा अगर जिसके ना समझ में आया हो, अब इतना तो अगर आप class 12 में तो इतनी बातें आपको आती होंगी, ठीक है, और नहीं आती तो वो भी बताना, उसके लिए भी मैं क्लास दे दूंगा आपको, ठीक है। सिर्फ आप कमेंट करना, जो भी टॉपिक से रिलेटेड आपको प्रॉब्लम हो आप मुझे बताइए, हम आपके लिए तत्पर रहेंगे, ठीक है। हर एक टॉपिक हम आपको देंगे, बाकी जो हम पढ़ा रहे हैं वो तो बात की बात है, ठीक है, वो तो आपका लगातार कंटिन्यू चलता रहेगा, लेकिन आपको अगर कहीं प्रॉब्लम होती है तो आप इसमें हम पर्टिकुलर उसके बारे में आपको बता सकते हैं और फिर मैं उसके लिए आपको क्लास दे दूंगा। क्लियर बात है। चलो तो यहाँ पर अगर आर वाला फंडा जिसके समझ में नहीं आया तो यहाँ पर मैं इस तरीके से यहाँ भी ले सकता हूँ। समझो बात को, अगर मैं यहाँ पर इस तरीके से ले लूँ इसको S3, ठीक है, चलो मैं ले लेता हूँ, ऐसे मैंने लिया, यहाँ पर मैंने लिया CH3 CH3 C, यहाँ पर इस तरीके से, चलो यहाँ पर मैंने लिया H5C2 या C2H5, बात तो वही हुई। प्लस में यहाँ पर क्या किया मैंने, यहाँ पर मैंने वही लिया, एसीटोन तो हमें लेना पड़ेगा ना, एसीटोन तो हमें तो ये चेंज नहीं करना है, तो हमें वही लेना है, ठीक है। क्लियर बात है। रिडक्शन कराएंगे, दोनों हाइड्रोजन यहाँ जाएंगे बेचारे, तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा आपका H3 C C2H5 और यहाँ पर आपका O plus में आपका क्या हो जाएगा H3C, ये आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा H3C और यहाँ पर आपका हो जाएगा CH single bond OS। तो ये आपका हो गया एल्कोहल, ये आपका हो गया आपका कीटोन। क्लियर हुई बात है। और यहाँ पर हमें क्या रखना है, कैटलिस्ट रखना है क्या, एल्युमिनियम टर्सरी ब्यूटॉक्साइड। क्लियर हुई बात है, समझ में आई बात है? I hope आपको यहाँ तक क्लियर हो गई होगी। तो ये आपका oppenauer oxidation वाला जो कॉन्सेप्ट है दोस्तों आपको पूरी तरीके से क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अगर कोई डाउट है, अगर कोई बात आपको नहीं समझ में आई तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए, उसकी समस्या का हम समाधान ज़रूर करेंगे, ठीक है। और ये वाला जो वीडियो अभी फ़िलहाल में हमने ऑर्गेनिक केमिस्ट्री फ़िलहाल में मैंने स्टार्ट नहीं किया है, ठीक है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री अभी स्टार्ट नहीं किया मैंने, ठीक है। अभी तो मैंने स्टार्टिंग से सॉल्यूशन वाला चैप्टर चल रहा है तो उसमें, और फिजिक्स में आपका फर्स्ट कूलॉम्ब्स लॉ और एंड इलेक्ट्रिक फील्ड वाला चैप्टर चल रहा है, तो कंटिन्यू लगातार चल रहे हैं। बट आपको कहीं प्रॉब्लम होती तो हमें बता सकते हैं, ठीक है। और ये वाली वीडियो एक स्टूडेंट एज पल्लवी ने इसके बारे में कहा था सर कि इस क्लास को के बारे में, मतलब इस टॉपिक के बारे में बता दीजिए, तो ये फिर मैंने सोचा भाई अगर बच्चे बोल रहे हैं तो जाहिर सी बात है करवाना चाहिए मुझे, ठीक है। तो आप भी अगर आपको कहीं डाउट है, कोई प्रॉब्लम है तो हमें बता सकते हैं, ठीक है। हम पूरी तरीके से आपके लिए तैयार हैं, ठीक है। तो फिलहाल में जिस बच्चे ने बोला था अगर उनको अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमें ज़रूर बताइए। बाकी जो और टॉपिक्स के लिए अदर जो टॉपिक हैं, ठीक है, अदर जो टॉपिक हैं जिनके लिए आपने बोला था उसके लिए हम आपको जल्दी से क्लास आपको हम दे देंगे। क्लियर बात है? आपको हम बाकी जो भी आपके टॉपिक हैं उसके लिए हम जल्दी से आप क्लास दे देंगे। क्लियर बात है? चलो, तो क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक करना, ठीक है। और पहली बार अगर विजिट किया हो चैनल पे तो फिर यार मन करे तो सब्सक्राइब भी कर लेना, और जितना हो सके दोस्तों के साथ शेयर भी करना, और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए, मस्त रहिए, क्योंकि लगा है लॉकडाउन, कहीं आना जाना है नहीं, तो आपके पास कोई काम है नहीं, तो फिर अच्छे से अपनी पढ़ाई को कीजिए। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.